जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Crazy GkTrick चैनल पर। मैं हूं आप सभी का Raja Gupta, weekly current affairs की क्लास के साथ वापस से हाजिर हूं। दोस्तों यहां पर हम 13 से लेकर 19 फरवरी 2023 के इंपॉर्टेंट Weekly Current Affairs को कवर करने वाले हैं। इस सेशन का दो ऑब्जेक्टिव है, पहला तो आपका टेस्ट लेना, दूसरा आपका रिवीजन कराना। यहाँ पर मैंने 60 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लिए हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और एग्जाम ओरिएंटेड है। दोस्तों मुश्किल नहीं है कुछ दुनिया में, तू जरा हिम्मत तो कर, ख्वाब बदलेंगे हकीकत में, तू जरा कोशिश तो कर। आइए देखते सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने कितने राज्यों के राज्यपाल और उपराज्यपाल की नियुक्ति की है? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है 13। हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने 13 राज्यों के राज्यपाल और उपराज्यपाल की नियुक्ति की है। दोस्तों यहाँ पर आप इमेज में देख पा रहे हैं, यह भारत की प्रेजेंट में राष्ट्रपति फिफ्टींथ नंबर की, इनका नाम है द्रौपदी मुर्मू जी। देखिए यहाँ पर अगर आपसे पूछा जाए कि अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल कौन है तो इनका नाम है कैवल्य त्रिविक्रम परनाइक। सिक्किम के राज्यपाल लक्ष्मण प्रसाद आचार्य हैं। झारखंड के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन हैं और शिव प्रताप शुक्ल हिमाचल प्रदेश के गवर्नर हैं। अगला प्रश्न आप सभी के सामने रहा, विश्व रेडियो दिवस कब मनाया गया? तो फ्रेंड्स याद रखिएगा हर साल 13 फरवरी को मनाया जाता है विश्व रेडियो दिवस। देखिए इसकी थीम पूछ ली जाती है तो वर्ल्ड रेडियो डे की थीम है रेडियो एंड पीस। इस बार का कौन सा संस्करण था? तो ये ट्वेल्थ एडिशन था। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने रहा, मोहम्मद शहाबुद्दीन किस देश के हाल ही में नए राष्ट्रपति बने? तो फ्रेंड्स बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये बांग्लादेश के हाल ही में नए राष्ट्रपति बने हैं मोहम्मद शहाबुद्दीन। इमेज में आप देख पा रहे हैं ये है मोहम्मद शहाबुद्दीन। दोस्तों बांग्लादेश के 22वें राष्ट्रपति होंगे और ये किनके स्थान पर राष्ट्रपति बने हैं? अब्दुल हामिद के स्थान पर। रेना बरनावी को कौन सा देश अपनी पहली महिला अंतरिक्ष यात्री के रूप में अंतरिक्ष में भेजेगा? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर है सऊदी अरब। सऊदी अरब रेना बरनावी को भेजने वाला है और ये पहली महिला अंतरिक्ष यात्री होंगी। ये आप देख पा रहे हैं, ये है रेना बरनावी। इनके साथ एक और व्यक्ति जो है अंतरिक्ष यात्री बने हैं अली अल करनी, ये भी 10 दिवसीय मिशन पर शामिल होंगे। 12वां विश्व हिंदी सम्मेलन हाल ही में किस देश में शुरू हुआ? तो 12वां विश्व हिंदी सम्मेलन हाल ही में फिजी में स्टार्ट हुआ है। कहां पर स्टार्ट हुआ है? फिजी में। ये 15 से लेकर 17 फरवरी तक आयोजित किया गया। फिजी का पर्यटन स्थल है नाडी, यहां पर 12वां विश्व हिंदी सम्मेलन शुरू हो चुका है।
दोस्तों, सबसे पहला विश्व हिंदी सम्मेलन 1975 में नागपुर में आयोजित किया गया था। याद रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। हाल ही में यूट्यूब के नए सीईओ बने, इनका क्या नाम है? तो यूट्यूब के नए सीईओ बने हैं, इनका नाम है नील मोहन। दोस्तों, ये भारतीय मूल के हैं नील मोहन और यूट्यूब के नए सीईओ बने हैं। विश्व यूनानी दिवस कब मनाया गया? तो फ्रेंड्स, हर साल 11 फरवरी को मनाया जाता है विश्व यूनानी दिवस। दोस्तों, यूनानी दवाओं के माध्यम से स्वास्थ्य देखभाल के बारे में जन जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से हर साल 11 फरवरी को मनाया जाता है यह दिवस। इसकी थीम है Unani medicine for public health. Nikos Christodoulides हाल ही में किस देश के नए प्रेसिडेंट बने, राष्ट्रपति बने? तो निकोस बने हैं साइप्रस के राष्ट्रपति। यहां पर आप देख पा रहे हैं, ये है निकोस, जो कि साइप्रस के नए राष्ट्रपति बने हैं। देखिए फ्रेंड्स, अगला प्रश्न ये रहा, अमृत पैक्स 2023 का उद्घाटन हाल ही में किसने किया है? तो अमृत पैक्स 2023 का उद्घाटन भारत के रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव जी ने किया है। दोस्तों, टिकटों का ये 5 दिवसीय महाकुंभ है जो कि 11 से 15 फरवरी तक प्रगति मैदान न्यू दिल्ली में आयोजित किया गया। इयोन मॉर्गन किस देश के क्रिकेटर थे जिन्होंने क्रिकेट से हाल ही में संन्यास ले लिया है? तो इयोन मॉर्गन इंग्लैंड के प्लेयर थे जिन्होंने हाल ही में क्रिकेट से संन्यास लिया। यहाँ पर आप इमेज में देख पा रहे हैं, ये हैं इयोन मॉर्गन। आदि महोत्सव फेस्टिवल 2023 का शुभारंभ कहाँ पर हुआ है? आदि महोत्सव फेस्टिवल का आयोजन हाल ही में कहाँ पर स्टार्ट किया गया? न्यू दिल्ली में। दोस्तों, भारत के आदिवासी जो जनजाति मंत्री हैं वो हैं, इनके पास है जनजाति मंत्रालय अर्जुन मुंडा जी। ये भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी। इन्होंने 16 फरवरी 2023 को मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम में इस महोत्सव का उद्घाटन किया है। इसकी थीम आप याद रखिएगा, celebrating the spirit of tribal craft, culture, food and commerce. Hyundai motor India limited के ब्रांड एम्बेसडर हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? तो फ्रेंड्स, इसका सही उत्तर है यस्तिका भाटिया और रेणुका सिंह ठाकुर। यस्तिका भाटिया और रेणुका सिंह ठाकुर को बनाया गया है हुंडई मोटर इंडिया लिमिटेड का नया ब्रांड एम्बेसडर। दोस्तों, एक इंपॉर्टेंट जानकारी, हमारे Crazy GkTrick एप्लीकेशन पर क्विज और टेस्ट अवेलेबल है। हर विषय के आपको यहाँ पर क्विज मिल जाएगा जहाँ पर आप अच्छे से प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसके अलावा हर सब्जेक्ट की ई बुक भी अवेलेबल है जिसे आप Crazy GkTrick एप्लीकेशन से डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट बैच हमारा स्टार्ट हुआ है, जीएस फाउंडेशन कोर्स। ये आरंभ बैच है, 23 जनवरी से स्टार्ट हुआ रूट एप्लीकेशन पर, जहां पर आपको बेसिक से पढ़ाया जाएगा। यहाँ पर आपको live plus recorded class, bilingual class notes, topic wise test series मिलेगा।
नतालिया गवरिलिता किस देश के प्रधानमंत्री थे जिन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया? तो फ्रेंड्स, ये मोल्दोवा के प्रधानमंत्री थे जिन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, ये है नतालिया गवरिलिता। देश का सबसे पहला drone air traffic management system, जिसे हम बोलते हैं स्काई यूटीएम, इसका अनावरण किसने किया है? तो इसका सही उत्तर है नितिन गडकरी जी। चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। न्यायमूर्ति सोनिया गिरधर गोकानी किस हाई कोर्ट की मुख्य न्यायाधीश बनी है? तो इसका सही उत्तर है गुजरात। हाल ही में गुजरात हाई कोर्ट की मुख्य न्यायाधीश बनी है, इनका नाम है सोनिया गिरधर गोकानी। भारत की पहली electric AC double decker bus का उद्घाटन हाल ही में कहां पर किया गया? तो भारत की पहली जो electric AC double decker bus है, मुंबई में इसका उद्घाटन किया गया। यहां पर आप देख पा रहे हैं, यह electric double decker bus. Stipend योजना किस राज्य में शुरू की गई है? स्टाइपेंड योजना को हाल ही में केरल राज्य से स्टार्ट किया गया। यह योजना का उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य है जो कनिष्ठ वकील हैं, जो जूनियर वकील हैं, उनको स्टाइपेंड देना। योजना को राज्य की बार काउंसिल के द्वारा लागू किया जाएगा। काउंसिल को एडवोकेट्स वेलफेयर ट्रस्ट से जोड़ा जाएगा। केरल के मुख्यमंत्री पिनराई विजयन हाल ही में इन्होंने इस योजना की शुरुआत की है। कौन सा भुगतान bank UPI lite feature launch करने वाला पहला बैंक बन गया है? तो फ्रेंड्स, ये बैंक है पेटीएम। क्या नाम इसका? पेटीएम। तो पेटीएम पेमेंट्स बैंक लिमिटेड, जिसे हम बोलते हैं पीबीएल, इसने छोटे मूल्य वाले यूपीआई लेन देन के लिए यूपीआई लाइट फीचर लॉन्च किया है और इस तरह का फीचर लॉन्च करने वाला पहला भुगतान बैंक बन गया है। देखिए फ्रेंड्स, अगला प्रश्न आप सभी के सामने रहा, राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव 2023 की शुरुआत कहां से की गई है? तो राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव 2023 की शुरुआत मुंबई में की गई है। देखिए फ्रेंड्स, महाराष्ट्र के जो राज्यपाल हैं भगत सिंह कोश्यारी, हालांकि बदल गए हैं, महाराष्ट्र के राज्यपाल हो गए रमेश सिंह बैस। तो उस समय भगत सिंह कोश्यारी थे। 11 फरवरी को इन्होंने मुंबई के चर्च गेट के आजाद मैदान में इस संस्कृति महोत्सव का उद्घाटन किया है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, जी ट्वेंटी की डिजिटल इकोनॉमी वर्किंग ग्रुप की बैठक कहां पर शुरू हुई है? लखनऊ में जी ट्वेंटी की डिजिटल इकोनॉमी वर्किंग ग्रुप की बैठक हाल ही में शुरू हुई है। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के हिस्से के रूप में इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने 13 से 15 फरवरी के बीच में लखनऊ में पहली डिजिटल अर्थव्यवस्था कार्य समूह की बैठक आयोजित की है। 11वीं भारत मंगोलिया संयुक्त कार्य समूह की बैठक किस शहर में आयोजित की गई?
तो फ्रेंड्स, दिल्ली में ग्यारहवीं भारत मंगोलिया संयुक्त कार्य बैठक, संयुक्त कार्य समूह की बैठक आयोजित की गई है। खेलो इंडिया विंटर गेम्स 2023 में कौन सा केंद्र शासित प्रदेश सबसे पहले स्थान पर रहा? तो इसका सही उत्तर है जम्मू एंड कश्मीर। जम्मू एंड कश्मीर सबसे पहला केंद्र शासित प्रदेश रहा है। सेकेंड नंबर पे महाराष्ट्र था, थर्ड नंबर पे हिमाचल प्रदेश, फोर्थ पे आर्मी थी। देखिए, इसका आयोजन जम्मू एंड कश्मीर में ही किया गया था। निक्की हैली ने किस देश में राष्ट्रपति पद के चुनाव में दावेदारी की घोषणा की है? तो फ्रेंड्स, अमेरिका के चुनाव में राष्ट्रपति पद के लिए इन्होंने दावेदारी की घोषणा की है। दोस्तों, यह है निक्की हैली। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने किस देश में मार्बर्ग रोग के पहले प्रकोप की पुष्टि की है? तो विश्व स्वास्थ्य संगठन ने इक्वेटोरियल गिनी में हाल ही में मारबर्ग रोग के पहले प्रकोप की पुष्टि की है। हाल ही में 16 संदिग्ध मामले यहां पर देखे गए हैं। डब्ल्यू एच ओ ने इसकी सूचना प्रदान की है। पांचवा खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 में सबसे पहला स्थान किस राज्य ने हासिल किया है? तो पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम्स में महाराष्ट्र राज्य ने सबसे पहला स्थान हासिल किया है। इसका आयोजन कहां पर हुआ था? तो खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन हुआ था एमपी में। एमपी के 8 शहरों में 31 जनवरी से लेकर 11 फरवरी तक इसका आयोजन किया गया। दोस्तों, इसका शुभंकर है होप यानी आशा। इसकी थीम सॉन्ग है हिंदुस्तान का दिल धड़का दो। दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे का दिल्ली दौसा लालसोट खंड को किसने राष्ट्र को समर्पित किया है? तो भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे का दिल्ली दौसा लालसोट खंड को राष्ट्र को समर्पित किया है। हाल ही में किस राज्य में नकल विरोधी कानून को लागू किया गया? तो उत्तराखंड राज्य में नकल विरोधी कानून को लागू किया गया है। उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर पुष्कर सिंह धामी। दोस्तों, इस कानून के तहत नकल माफिया के लिए 10 करोड़ रुपए के जुर्माने के साथ-साथ आजीवन कारावास या 10 साल की जेल का सजा का प्रावधान है। इसके अलावा नकल माफिया की संपत्ति को संलग्न भी किया जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय बाल कैंसर दिवस कब मनाया जाता है? When is international child cancer day celebrated? तो हर साल 15 फरवरी को मनाया जाता है। यहाँ पर आप फरवरी कर दीजिए। हर साल 15 फरवरी को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय बाल कैंसर दिवस। टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 100 विकेट लेने वाली पहली भारतीय कौन बनी है? तो इनका नाम है दीप्ति शर्मा। दीप्ति शर्मा टी ट्वेंटी में 100 या उससे अधिक विकेट लेने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी बन गई हैं। आईसीएआई के हाल ही में नए अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है, इनका क्या नाम है? तो फ्रेंड्स, इनका नाम है अनिकेत सुनील तलाटी। ये है अनिकेत सुनील तलाटी। दोस्तों, इसका उद्घाटन मुंबई में किया गया। कहां पर किया गया? मुंबई में।
प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने मुंबई के मरोल में अल्जामिया तुसैफिया सैफी अकादमी के नए परिसर का उद्घाटन किया है। दोस्तों, अल्जामिया तुसैफिया किस समुदाय का प्रमुख शैक्षणिक संस्थान है? तो ये दाऊदी बोहरा समुदाय का प्रमुख शैक्षणिक संस्थान है। एरो इंडिया शो 2023 का उद्घाटन हाल ही में कहां पर किया गया? तो इसका उद्घाटन बेंगलुरु में किया गया है, एरो इंडिया शो 2023 का। देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, वीमेंस प्रीमियर लीग WPL 2023 में सबसे महंगी खिलाड़ी कौन बनी है, इनका क्या नाम है? तो friends, Smriti Mandhana women's premier league 2023 में सबसे महंगी खिलाड़ी बनी है। दोस्तों, ऑक्शन में इन्हें 3.40 करोड़ रुपए में आरसीबी ने खरीदा है। अभ्यास तरकश का छठवां संस्करण भारत और किस देश के बीच में हाल ही में हुआ? तो फ्रेंड्स, अभ्यास तारकश जो है भारत और अमेरिका के बीच में हुआ है। इस अभ्यास का उद्देश्य है आतंकवादियों को बेअसर करना, बंधकों को सुरक्षित छुड़ाना, आतंकवादियों द्वारा ले जा रहे रासायनिक हथियारों को निष्क्रिय करना। चलिए फ्रेंड्स, आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हाल ही में प्रसाद योजना के अंतर्गत किन तीर्थ स्थलों का चयन किया गया? तो इसका सही उत्तर है उपरोक्त सभी। इसमें मां चामुंडेश्वरी देवी मंदिर मैसूर, श्री माधव वन कुंजारूगिरी, पापनाश मंदिर बीदर जिला, श्री रेणुका यल्लम्मा मंदिर सौदत्ती, इन चारों को सिलेक्ट किया गया प्रसाद योजना के अंतर्गत। मैं आपको बता दूं प्रसाद योजना है क्या। ये पर्यटन मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। इसमें 2014-15 में यह योजना स्टार्ट की गई। इसमें जो भी तीर्थ स्थल सिलेक्ट किए जाते हैं उसका ओवरऑल डेवलपमेंट किया जाता है। H L F T forty two क्या है जिसका अनावरण एच एल के द्वारा किया गया? तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है ये सुपरसोनिक जेट ट्रेनर है। लड़ाकू पायलटों को ट्रेन करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। इस विमान की टैग लाइन है the storm is coming. Hyderabad E Prix का खिताब किसने जीता है? तो फ्रेंड्स, जीन एरिक वार्गन ने हैदराबाद ई प्रिक्स का खिताब अपने नाम कर लिया है। ICC player of the month पुरुष कैटेगरी में January 2023 किसे प्राप्त हुआ है? तो इसका सही उत्तर है शुभमन गिल। दोस्तों, शुभमन गिल ने ऑलराउंड परफॉर्मेंस की है हर फॉर्मेट में, चाहे ओडीआई हो, चाहे वो टेस्ट हो, चाहे वो टी ट्वेंटी हो। दोस्तों, इन्हें best player of the month चुना गया है। महिला श्रेणी में इंग्लैंड की ग्रेस स्क्रीवेंस को यह अवार्ड मिला है। 13 फरवरी से 17 फरवरी 2023 तक वित्तीय साक्षरता सप्ताह का आयोजन कौन कर रहा है? तो 13 फरवरी से लेकर 17 फरवरी तक आरबीआई वित्तीय साक्षरता सप्ताह का आयोजन कर रहा है। इसकी थीम है correct financial practices protect you. इसका उद्देश्य है आम जनता के बीच फाइनेंस से रिलेटेड जागरूकता को उत्पन्न करना। नेशनल रेस वॉकिंग चैंपियनशिप का आयोजन किस राज्य में किया गया जिसको अक्षदीप सिंह और प्रियंका गोस्वामी ने जीता है? तो इसका आयोजन झारखंड राज्य में किया गया है। किस राज्य में? झारखंड राज्य में।
झारखंड के मोराबादी में 14 फरवरी को अक्षदीप सिंह और प्रियंका गोस्वामी ने नेशनल रेस वॉकिंग चैंपियनशिप को जीत लिया है। इसके साथ दोनों पेरिस ओलंपिक के लिए क्वालिफाई भी कर चुके हैं। उत्तर प्रदेश के आंवला और फूलपुर में इफ्को नैनो यूरिया तरल संयंत्रों का उद्घाटन किसने किया है? तो इसका उद्घाटन मनसुख मंडाविया जी ने किया। देखिए फ्रेंड्स, प्रेजेंट में डॉक्टर मनसुख मंडाविया जी हेल्थ एवं केमिकल फर्टिलाइजर मिनिस्टर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, हाल ही में किस राज्य की विधानसभा ने समान नागरिक संहिता के खिलाफ प्रस्ताव को पारित किया है? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है मिजोरम। मिजोरम राज्य ने हाल ही में समान नागरिक संहिता के खिलाफ प्रस्ताव को पारित कर दिया है। दोस्तों यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में हमारे संविधान में आर्टिकल 44 में बताया गया है। दोस्तों ये एक प्रकार का धर्मनिरपेक्ष कानून है जो किसी भी धर्म या जाति के सभी निजी कानूनों से ऊपर है। प्रीति नकर दिवाकर किस हाई कोर्ट के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश बने हैं? तो इसका सही उत्तर है इलाहाबाद। ये इलाहाबाद हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश बने हैं। दोस्तों संविधान के किस अनुच्छेद में बताया गया है कि हर एक राज्य का एक हाई कोर्ट होगा? तो आर्टिकल 214 में इस बारे में बताया गया है। प्रेजेंट में भारत में 25 हाई कोर्ट हैं और आर्टिकल 231 में बताया गया है कि संसद दो या दो से अधिक राज्यों का एक हाई कोर्ट की व्यवस्था कर सकती है। हाल ही में क्लब विश्व कप पांचवी बार किसने जीता है? तो क्लब विश्व कप को पांचवी बार रियल मैड्रिड ने जीता है। दोस्तों रियल मैड्रिड ने 9 साल में पांचवी बार फीफा क्लब विश्व कप खिताब अपने नाम किया है। इन्होंने फाइनल मुकाबले में सऊदी अरब के अल हिलाल को 5-3 से मात दी है। देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, ललिता लाजमी का हाल ही में निधन हो गया, यह कौन थी? तो ललिता लाजमी चित्रकार थी, पेंटर थी, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। धर्म गार्जियन प्रशिक्षण अभ्यास भारत और किस देश के बीच में होगा? तो भारत और जापान के बीच में धर्म गार्जियन प्रशिक्षण अभ्यास होगा। तेईसवां India international sea food show किस शहर में आयोजित किया गया? तो हाल ही में कोलकाता में तेईसवां India international sea food show आयोजित किया गया। ये 15 से लेकर 17 फरवरी तक आयोजित किया गया है। भारत सरकार के आर्थिक सहयोग से बनाया गया जाफना सांस्कृतिक केंद्र का उद्घाटन किस देश में किया गया? तो जाफना सांस्कृतिक केंद्र जो है श्रीलंका में है और भारत सरकार के आर्थिक सहयोग से इसे बनाया गया है। राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो हर साल 13 फरवरी को मनाया जाता है राष्ट्रीय महिला दिवस। दोस्तों किन की याद पर ही मनाया जाता है? सरोजनी नायडू जी की याद पर मनाया जाता है 13 फरवरी को राष्ट्रीय महिला दिवस। यह दिवस महिला के अधिकारों की स्थापना के लिए सरोजनी नायडू द्वारा किए गए योगदान का प्रतीक है। एचएएल ने किस देश को advance light helicopter mark three प्रदान किया है? तो मॉरिशस देश को एचएएल ने हाल ही में advance light helicopter mark three प्रदान किया है।
एयर इंडिया ने एयरबस बोइंग के साथ कितने विमानों का सौदा किया है? तो इसका सही आंसर है 470। फेलिक्स होफोएट बोगनी यूनेस्को शांति पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो एंजेला मार्कल जी को सम्मानित किया गया। एंजेला मार्कल जो हैं जर्मनी की पूर्व चांसलर थी। 15-16 फरवरी 2023 तक विदेश सचिव विनय मोहन क्वात्रा किस देश की यात्रा पर थे? तो विनय मोहन क्वात्रा बांग्लादेश की यात्रा पर थे। यह है विनय मोहन क्वात्रा जो प्रेजेंट में भारत के विदेश सचिव हैं। पॉप संगीतकार बर्ट बचराज का निधन हो गया। इनका संबंध किस देश से था? तो फ्रेंड्स यह अमेरिका के पॉप संगीतकार थे बर्ट बचराज। दोस्तों लीजेंड म्यूजिक कंपोजर कहे जाते हैं बर्ट बचराज। इनका 94 ईयर की उम्र में निधन हुआ है। बर्ट ने 8 बार ग्रैमी और 3 बार ऑस्कर जीता था। भारत को पिछले 5 सालों में रूस से कितने बिलियन डॉलर के हथियार प्राप्त हुए हैं? तो इसका सही उत्तर है 13 बिलियन डॉलर के हथियार प्राप्त हुए हैं भारत को पिछले 5 वर्षों में रूस से। महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार से हाल ही में किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका सही उत्तर है डॉक्टर अप्पा साहेब धर्माधिकारी को हाल ही में सम्मानित किया गया है महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार से। महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार राज्य सरकार का सर्वोच्च पुरस्कार है। महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार में एक पदक मिलता है, एक प्रशस्ति पत्र मिलता है और 25 लाख रुपए की राशि मिलती है। पहली बार 1996 में सम्मानित किया गया। देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, खनन प्रहरी मोबाइल ऐप को किसने लॉन्च किया है? तो कोयला मंत्रालय ने हाल ही में खनन प्रहरी मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है। भारतीय सेना में शामिल स्वाम ड्रोन सिस्टम का निर्माण किस स्टार्टअप ने किया है? तो इसका सही उत्तर है new space research and technologies. इन्होंने स्वाम ड्रोन सिस्टम का निर्माण किया है। दोस्तों ये जो स्टार्टअप है ये बेंगलुरु की स्टार्टअप है, new space research and technologies. दोस्तों इसका उपयोग किसमें किया जाएगा? हाई एल्टीट्यूड एरिया में निगरानी के लिए किया जाएगा। वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट में किस आईआईटी के छात्रों ने गोल्ड मेडल जीता है, स्वर्ण पदक जीता है? तो फ्रेंड्स वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट में आईआईटी इंदौर के छात्रों ने गोल्ड मेडल जीता है। दोस्तों यहाँ पर आप इमेज में देख पा रहे हैं अब्दुल फतेह अल सीसी हैं जो इजिप्ट के प्रेसिडेंट हैं, जिन्होंने भारतीय छात्रों को सम्मानित किया है। अभी ये 26 जनवरी में भारत के चीफ गेस्ट भी रह चुके हैं। दोस्तों अब आपका टेस्ट होने वाला है 10 प्रश्नों का। पहला प्रश्न ये रहा, महाराष्ट्र के राज्यपाल हाल ही में कौन बने हैं? तो ये बने रमेश बैस। विश्व रेडियो दिवस को मनाने की घोषणा किस वर्ष की गई थी? 2011 में। महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार में कितनी राशि प्रदान की जाती है? 25 लाख रुपए।
भारत के वर्तमान खनन मंत्री कौन है? तो ये है प्रहलाद जोशी। विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? हर साल 10 जनवरी को मनाया जाता है। अमेजन के सीईओ कौन है, इनका क्या नाम है? तो इनका नाम है एंडी जेसी। भारतीय संविधान के किस आर्टिकल के अनुसार हर एक राज्य का एक राज्यपाल होगा? आर्टिकल 153 में बताया गया है। विश्व कैंसर दिवस कब मनाया जाता है? हर साल 4 फरवरी को मनाया जाता है। प्रविंद जगन्नाथ किस देश के प्रधानमंत्री हैं? तो ये मॉरिशस के प्रधानमंत्री हैं। वाणी जयराम का निधन हो गया, इनका संबंध किस क्षेत्र से था? तो फ्रेंड्स याद रखिएगा, ये गायिका थी, हाल ही में इनका निधन हो गया है। दोस्तों पहचानो कौन सीरीज में आपको बताना है ये इमेज किस महान व्यक्ति की है। आपको इनके बारे में 5 लाइन लिखनी है, 5 सेंटेंस लिखना है। दोस्तों कल के पहचानो कौन सीरीज में रितेश कुमार कठोकरी और अविनाश कुमार ने बताया है, जो तस्वीर थी नालंदा विश्वविद्यालय की तस्वीर थी, आप इनके बारे में पढ़ सकते हैं। आज का सवाल है, यूट्यूब के नए सीईओ कौन बने, आपको इसका उत्तर कमेंट बॉक्स पे देना है। 18 फरवरी के रिजल्ट हमारे पास है, इसमें रिया गुप्ता जी ने टॉप किया है, राकेश सिंह सेकंड है, अमित सिंह राजपूत थर्ड है, शिवांगी चौधरी फोर्थ है और यश अरोड़ा फिफ्थ है। Congratulation to everyone. दोस्तों ये जो टेस्ट है ये कहाँ पर होता है? हमारे Crazy GkTrick एप्लीकेशन पर ये टेस्ट होता है। आप इसकी डेली फ्री पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हैं। ये जो पीडीएफ है हमारे एप्लीकेशन पर आपको मिल जाता है, पूरी तरीके से फ्री है। वीडियो, पीडीएफ, क्विज सब कुछ यहाँ पर आपको फ्री में मिलेगा। शाम को 6 बजे डेली Current Affairs की पीडीएफ अपलोड कर दी जाती है। सुबह 9 बजे आपको टेस्ट देना होता है। इसके अलावा आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं, हमारे इंस्टाग्राम हैंडल से भी आप जुड़ सकते हैं। पहली बार चैनल पर आ रहे हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, लाइक कर दीजिएगा और शेयर जरूर करिएगा।